हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। हमारी भारतीय रेलवे रेल नेटवर्क के नज़रिए से बहुत ज़्यादा विशाल है और इसके साथ साथ भारतीय रेलवे की काम करने की प्रणाली भी बहुत ज़्यादा बड़ी है, जिसमें khalasi system भी शामिल है। तो आज के इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि अंग्रेजों के समय से चला आ रहा khalasi system क्या है और क्यों भारतीय रेलवे अब इस पद को खत्म करने जा रही है। तो आज के इस वीडियो के अंत तक बने रहिए और हमेशा की तरह हम आपसे एक बार फिर रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लेटेस्ट वीडियोस देखते रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। अंग्रेजों के समय से भारतीय रेलवे के ग्रुप ए अधिकारी कम से कम जे ए ग्रेड को अपनी पसंद के किसी भी व्यक्ति को अपने बंगले पर टेलीफोन अटेंडेंट कम डाक खलासी मतलब TADK रखने का अधिकार था। जैसा कि इस पद का नाम है खलासी, मतलब आजकल खलासी पद नाम को सहायक या हेल्पर कर दिया गया है और यह अधिकारी के बंगले पर ही रहता है और उसके दो खास काम हैं। पहला, लैंडलाइन टेलीफोन को अटेंड करना और उसको उठाकर साहब के पास तक ले जाना। यदि साहब लॉन में बैठे हों या किसी दूसरे कमरे में हों, यह टेलीफोन एक लकड़ी के स्टैंड पर रखा होता था और उसकी कनेक्शन लीड वायर काफी लंबी होती थी ताकि साहब को फोन तक न आना पड़े। फोन साहब तक पहुंचे और फोन पहुंचाने का काम यही खलासी करता था। दूसरा, डाक खलासी। डाक मतलब ऑफिशियल लेटर्स। यदि साहब किसी दिन लाइन मतलब फील्ड पर गए हैं और ऑफिस बंद होने के बाद रात आठ नौ या दस बजे घर लौटते हैं तो यह डाक खलासी ऑफिस में उनके कार्यालय अधीक्षक मतलब ओएस से उनका डाक पैड लेकर घर लाता है ताकि साहब घर लौटने पर अपनी डाक मतलब लेटर्स देख सकें। जब तक मोबाइल नहीं थे तो अधिकारी लाइन से बंगले पर लौटने के बाद डाक देखकर और कंट्रोल ऑफिस से फोन पर बात करके अपनी पोजीशन लेते थे। इन दो काम के अलावा इस टेलीफोन अटेंडेंट कम डाक खलासी मतलब TADK से घर के कुछ छोटे मोटे और काम भी करा लिए जाते थे। यह खलासी पहले 120 दिन मतलब चार महीने तक कैजुअल लेबर रहता है, जिससे डेली वेजेस रेट पर वेतन मिलता है। फिर उसकी स्क्रीनिंग मतलब टेस्ट करके उसे टेम्पोररी खलासी का ग्रेड दे दिया जाता है और बाद में चार से छह वर्ष बाद वह परमानेंट हो जाता है। इस दौरान भी वह काम अधिकारी के बंगले पर ही करता रहता है। इसको एक तरह से bungalow peon कह सकते हैं। वह तो राज्य सरकार के बड़े अधिकारियों आईएएस, आईपीएस आदि को भी मिलता है और एक नहीं कई होते हैं, जैसे माली, वॉचमैन आदि। चूँकि इस खलासी को घर या बंगले पर रखना होता है, अतः अधिकारी का विश्वास पात्र और वफादार आदमी होना चाहिए। इसलिए यह पावर अधिकारी को दी गई कि वह अपने पसंद का कोई भी व्यक्ति रख लें, वो उनके होम टाउन या उनकी पत्नी के होम टाउन का भी हो सकता है। तो अब Railway अधिकारी के इसी अधिकार पर कुठाराघात किया गया है। इससे ऐसा नहीं है कि Railway अधिकारी के बंगले पर कोई खलासी नहीं रहेगा। अधिकारी अपने डिपो से कोई भी हेल्पर बुला सकता है, लेकिन वो सैंक्शन स्ट्रेंथ का ही होगा। इससे Railway की मैन पावर में कुछ तो कमी आएगी। इस समय हर तरफ से यह सोचा जा रहा है कि कैसे और कहां से खर्च कम किया जाए। इस khalasi सिस्टम को कुछ लोग यह समझ रहे हैं कि अब Railway में खलासी या हेल्पर की पोस्ट समाप्त हो जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। हर डिपो में जितने खलासी या हेल्पर के पद स्वीकृत हैं वह रहेंगे, चाहे टेक्नीशियन हो, जेई हो, एसएसई हो, उसे कम से कम एक हेल्पर तो दिया ही जाता है। खलासी या हेल्पर के पदों का चयन RRB द्वारा किया जाता रहेगा। हम आशा करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि अंग्रेजों के समय से चला आ रहा भारतीय Railway में khalasi सिस्टम क्या है और क्यों भारतीय Railway अब इस पद को खत्म करने जा रही है। अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर भारतीय Railway से जुड़ी सभी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।